हेलो मेरे प्यारे छात्रों, जितने भी छात्र क्लास 10 के हैं और 2025 में बोर्ड एग्ज़ाम देने वाले हैं, उन सब के लिए हिंदी का एक प्रकार का वायरल पेपर लेके आए हैं। इस पेपर को आप ज़रूर देखिएगा और जितने भी प्रश्न हैं इनको ज़रूर आप याद कर लीजिए। यही 2025 को हिंदी के पेपर में आप सभी को सभी प्रश्न देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, तो देखिए आपको एकदम रियल पेपर है। यहाँ पे देखिए पेपर का सेट 901 है और ये पेपर सेट जो है तो एच डी है। ठीक, यहाँ पे सबसे ऊपर आपको अनुक्रमांक लिखना रहता है और अपना नाम लिखना रहता है। इसके बाद देखिए आप सभी को इसके बारे में इसके कुछ जो निर्देश दिए रहते हैं आपको कई पेपरों में बता चुके हैं, अभी तक नहीं जानते हैं तो आप जाके पिछला वीडियो देख लीजिए, वहाँ पे इन सभी निर्देशों के बारे में आपको डिटेल में बताया गया है। यहाँ पे आप सभी को पूरा एक बार निर्देश दे सकते हैं, आपको सीधे चलते हैं प्रश्न हल करके बताएंगे। तो चलिए प्रश्न को देखते हैं। देखिए यहाँ से प्रारंभ होता है आपका प्रश्न। खंड अ है जिसमें बहुविकल्पीय प्रश्न है। यहाँ पे सभी प्रश्नों को आपको बताने वाले हैं, तो वीडियो के एक सेकंड के लिए स्किप मत कीजिएगा। सभी यही प्रश्न आपको बोर्ड के एग्जाम में हूबहू देखने के लिए मिलेगा। देखिए आपका प्रश्न नंबर पहला है कि हिंदी साहित्य के श्रेष्ठ निबंधकार, आलोचक एवं इतिहासकार के रूप में जाने जाते हैं। तो आप यहाँ पे ऑप्शन दिया है, जैसे बालकृष्ण भट्ट हो गए, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी हो गए, रामचंद्र शुक्ल हो गए, या इनमें से कोई नहीं। देखिए इसमें किसे हम निबंधकारक, आलोचकारक व इतिहासकार के रूप में किस लेखक को जानते हैं, तो होते हैं आपके रामचंद्र शुक्ल जी। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इन प्रश्नों को आप जरूर याद कर लीजिए फ्रेंड्स। ठीक है, अब आपके सामने अगला प्रश्न है कि महादेवी वर्मा द्वारा रचित रेखा चित्र आपको बताना है कि महादेवी वर्मा जी के द्वारा रेखा चित्र कौन सा रचित किया गया है। ऑप्शन है जिंदगी मुस्कुराई, अतीत के चलचित्र, या गांव की सांच, या बाजे पायलिया के घुंघरू। तो इसमें से कौन सा सही जवाब होगा? तो देखिए यहाँ पे महादेवी वर्मा द्वारा रचित जो रेखा चित्र है अतीत के चलचित्र महादेवी वर्मा के द्वारा रचित किया गया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा? बी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए, कोणार्क के रचनाकार कौन है, यानी कि हमें बताना कि जो कोणार्क है इसके रचनाकार कौन है। ऑप्शन में दिया है जगदीश माथुर जी हैं, राम कुमार वर्मा है, जयशंकर प्रसाद जी हैं, या विष्णु प्रभाकर जी हैं। तो देखिए यहाँ पे आप याद रखिएगा कि कोणार्क के जो रच रचनाकार है वह जगदीश माथुर जी हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, जितने भी प्रश्न हैं अदर इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं, यही प्रश्न आपको 2025 में बोर्ड एग्जाम देने जाएंगे तो आपको देखने के लिए सभी प्रश्न मिलेगा। ठीक है, तो इसीलिए वीडियो के एक सेकेंड के लिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को साथ में शेयर भी कर दीजिए। देखिए आपका अगला है कि चलो चांद पर चले की रचनाकार है, तो इसके रचनाकार कौन है? धर्मवीर भारती हैं, जयप्रकाश भारती हैं, अज्ञेय जी हैं या इसके अलावा मोहन राकेश हैं। तो चलो चांद पर चले इसके जो रचनाकार हैं जयप्रकाश भारती जी हैं, तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला देखिए, तूफानों के बीच रचना की विधा है, यानी कि आपको रचना की विधा बताना है कि ये कहानी है या उपन्यास है या एकांकी है या रिपोर्ताज है। तो देखिए तूफानों के बीच जो रचना है एक प्रकार का एक रिपोर्ट दिया गया था, ये क्या है? एक रिपोर्टाज है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए आप, ठीक है, देखिए यहाँ पे है कि केशव दास किस काल के कवि हैं, यानी कि बताना है कि केशव दास जी हैं किस काल के कवि माने जाते हैं, आदि काल के, रीति काल के या भक्ति काल के या आधुनिक काल के। तो इसका सही जवाब हो जाएगा बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि केशव दास जी हैं रीति काल के कवि हैं। फ्रेंड्स आपको जिस प्रश्न का आंसर आ रहा है आप कमेंट बॉक्स में पहले से लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला है कि भारत भारती के रचनाकार कौन है? मैथिली शरण गुप्त जी हैं, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी हैं या माखनलाल चतुर्वेदी हैं या सूरदास जी हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे भारत भारती, आप सभी को ये प्रश्न अभी तक याद हो गया होगा, इतने बार ये प्रश्न आपको करवा दिया गया है कि ये प्रश्न एकदम याद हो गया आपको। भारत भारती के रचनाकार जो है मैथिली शरण गुप्त जी हैं, तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न पे ध्यान दीजिएगा आप लोग कि भारतेंदु युग की समय अवधि कब से कब तक मानी जाती है? 1900 से लेकर 1928 माना जाता है, या अठारह सौ अड़सठ से लेकर उन्नीस सौ माना जाता है, या 1919 से लेकर 1936 माना जाता है, या 1800 लेकर 1826 माना जाता है। तो देखिए यहाँ पे आप याद रखिएगा, देखिए जो सन वाला प्रश्न हो तो याद करना ही पड़ेगा आपको कि भारतेंदु युग के जो समय अवधि माना जाता है अठारह सौ अड़सठ से लेकर उन्नीस सौ ईस्वी तक के बीच का समय क्या माना जाता है? भारतेंदु युग की समय अवधि माना जाता है। अगला देखिए आप, सुमित्रानंद पंत की रचना नहीं है। यहाँ पे आपको बताना है कि सुमित्रानंद की जो सुमित्रानंद पंत है उनकी रचना यहाँ पे कौन सा नहीं है। यहाँ पे ऑप्शन है कि ग्राम्या, स्वरधुली, कामायनी या युगांत। यहाँ पे याद रखिएगा कि सुमित्रानंद पंत द्वारा जो लिखा गया नहीं है वो कामायनी है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न को देखिए आप, रीति मुक्त काव्य धारा के कवि हैं, यानी रीति मुक्त काव्य धारा के कवि किसको माना जाता है? बिहारी लाल, पद्माकर, केशवदास या घनानंद, ठीक है।
तो रीति मुक्त काव्य धारा के जो कवि हैं वो घनानंद को माना जाता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए अगला प्रश्न आपका है, हा रघुनंदन प्रेम परीते तुम बिना जियत बहुत दिन बीते, उपयुक्त पंक्ति में प्रयुक्त रस आपको बताना है कि कौन सा रस है। देखिए रस वाला जो सवाल होता है ना, आप इसको ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको उसी से आपका रस पता चल जाएगा। देखिए हा रघुनंदन प्रेम परीते तुम बिना जीते बहुत दिन बीते, यानी किसी के बिना बहुत दिन जीना क्या है, कष्टदायक है। तो यहाँ पे जब कष्टदायक है यानी दुख उख की बात हो रहा है तो यहाँ पे कौन सा रस आ जाएगा, तो करुण होगा, यानी करुण मतलब क्या होता है, दुख होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, जब भी रस वाला आपको इस प्रकार से प्रश्न पूछे तो उसको ध्यान से पढ़िए। जब ध्यान से पढ़ेंगे तो उसमें से एक दो शब्द ऐसा मिलेगा जिसको आप पकड़ के आप रस को पहचान कर सकते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए आप बारह नंबर का, ज्यों आखिनु सब देखिए आँख न देखी जाही, उपयुक्त में कौन सा अलंकार है। यहाँ पे अलंकार आपको बताना है। ठीक है, देखिए आपको जब अलंकार में बता रहे थे तो आपको अलंकार में बताया गया है कि जब ज्यों त्यों, जैसे आ जाए ज्यों, इसके अलावा त्यों आ जाए, मनो मानु जनो जानू, ये शब्द इसमें प्रयुक्त होता है तो वहाँ पे हमेशा उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। तो देखिए यहाँ पे ज्यों प्रयोग किया गया है, इसी को देख के तुरंत आप पहचान कर सकते हैं कि आपका अलंकार कौन सा है। तो यहाँ पे अलंकार आपका उत्प्रेक्षा अलंकार है, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, अब अगला प्रश्न देखिए आप तेरह नंबर का कि सोरठा छंद के पहले तीसरे चरण में मात्राएं होती हैं। तो देखिए यहाँ सोरठा के पहले और तीसरे जो चरण होता है उसमें कितनी कितनी मात्राएं होती हैं, तो आप याद रखिएगा कि पहला चरण हुआ या तीसरा चरण हुआ उसमें ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। कितनी कितनी मात्राएं होती हैं, ग्यारह ग्यारह। तो इसका देखिए ग्यारह ग्यारह देखिए कौन सा सही जवाब होगा, तो सी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। कि सोरठा जो छंद होता है उसके पहले और तीसरे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। देखिए अगला नंबर का जो प्रश्न है, सुगम शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग पूछा। उपसर्ग का मतलब होता है कि कोई भी शब्द दिया उसके प्रारंभ में कौन सा शब्द जुड़ा है। जैसे देखिए यहाँ पे सुगम है ना, तो इसको जब आप अलग अलग लिखेंगे तो आप नहीं लिख सकते इस तरह के सुधन गम, सुधन गम। तो इसमें देखिए प्रारंभ में कौन सा शब्द जुड़ा है आपका, सु जुड़ा है ना। जब ये सु जुड़ा है तो यही क्या हो जाएगा आपका, इसका उपसर्ग हो जाएगा। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि सुगम शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग क्या है आपका, सु है। ठीक, अगला देखिए पंद्रह नंबर का जो सवाल है आपका, नवरत्न में समास बताना है। ठीक है, अब यहाँ पे आपका समास कौन सा होगा। देखिए यहाँ पे है नौ रत्न, पहले मतलब इसका आना चाहिए। देखिए नौ मतलब नौ होता है, नौ मतलब नौ और रत्न मतलब रत्न समझ लीजिए, यानी नौ रत्नों का एक समूह जब रहेगा तो उसमें कौन सा समास आएगा। यहाँ पे देखिए आपके प्रारंभ में जब संख्या देता है, किसी भी शब्द में प्रारंभ में यदि संख्या है, संख्या है तो हमेशा आपका द्विगु समास होता है। कौन सा समास होगा? द्विगु समास। और यहाँ पे देखिए इसका सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखिए आप इसे याद कैसे रखेंगे कि द्विगु समास को आप याद रखेंगे कैसे? देखिए द्वि मतलब क्या होता है? दो। द्वि मतलब दो याद रखिए, और दो एक प्रकार क्या है आपका संख्या। तो इसी से आप याद रख सकते हैं कि द्विगु समास में यदि पहला जो शब्द रहता है, यदि संख्या उसमें प्रयोग किया गया है तो वहाँ पे कौन सा समास होगा? द्विगु समास। जैसे एक एग्जाम्पल में और आपको बताया, चौराहा। चौराहा यानी कि चौ मतलब होता है चार, यानी चार राहों का समूह। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? देखिए संख्या रहा है चार ना, तो यहाँ पे द्विगु समास हो जाएगा। इसी प्रकार तिरंगा, यानी तिरंगा में देखिए आप याद रख सकते हैं, देखिए तिरंगा यानी ती मतलब होता है तीन, याद रखिएगा, रंग मतलब रंग, यानी तीन रंगों का समूह जो होता है वो क्या हो जाएगा आपकी द्विगु समास। तो इस तरह आप इसको जरूर याद रखिएगा, ठीक है। देखिए अगला प्रश्न आपका क्या है कि पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द नहीं है। आपको यहाँ पर बताना है कि जो पृथ्वी होता है उसका पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है, ठीक है। देखिए भू मतलब पृथ्वी होता है, ये भी पर्यायवाची है, धरा होता है, वसुंधरा, ये तीनों जो होते हैं पृथ्वी के पर्यायवाची होते हैं। लेकिन जो प्रसून होता है ये पृथ्वी का पर्यायवाची नहीं है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि पृथ्वी का पर्यायवाची कौन सा नहीं है, तो प्रसून जो होता है पृथ्वी का पर्यायवाची नहीं है। अगला प्रश्न आप देखिए सत्रह नंबर का कि त्वाम शब्द में विभक्ति और वचन। देखिए इस प्रकार के प्रश्नों को विभक्ति और वचन वाला जो रहता है आप जरूर याद कर लीजिए, आपकी बोर्ड के एग्जाम में जरूर ये प्रश्न देखने के लिए मिलेगा। अब देखिए यहाँ पे जैसे आपसे प्रश्न पूछ दिया गया है कि त्वाम शब्द में विभक्ति एवं वचन आपको बताना है कि क्या होगा। यहाँ पे याद रखिएगा जो त्वाम होता है उसमें द्वितीय विभक्ति होता है। कौन सी विभक्ति होता है? द्वितीय विभक्ति और एक वचन होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि त्वाम शब्द में जो विभक्ति है और वचन है द्वितीय विभक्ति और एक वचन होता है। अगला देखिए अर्थ के आधार पर वाक्य के आपको भेद बता रहा है कि वह अर्थ के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं। तो अर्थ के आधार पर जो आपके वाक्य होते हैं टोटल आठ प्रकार के होते हैं। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि अर्थ के आधार पर वाक्य जो होते हैं आठ प्रकार के होते हैं। अगला प्रश्न देखिए उन्नीस नंबर का, कर्तृवाच्य की वाच्य में प्रधानता होती है। देखिए कर, कर्तृ मतलब होता है कर्ता, बस यहाँ कर्तृ मतलब समझिएगा कर्ता, ठीक। अब ये कर्ता यानी कर्तृवाच्य में प्रधानता जो होती है कर्ता को होती है। तब ऑप्शन को पढ़ लीजिए, देखिए यहाँ पे है कर्ता ना, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। कर्तृवाच्य में जो प्रधानता होती है कर्ता की होती है। अगला प्रश्न आप यहाँ पे ध्यान दीजिए क्या है आपका लास्ट प्रश्न है बहुविकल्पी का, कि जिनके अलग अलग रूप वाक्यों में मिलते हैं वे पद कहलाते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे दिया है अलग अलग रूप में, देखिए जिनके अलग अलग रूप वाक्य में यदि मिलता है ना तो उस पद को विकार कहते हैं। क्या कहते हैं उसे? विकार कहते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए अगले प्रश्नों को आपको बताते हैं देखिए यहाँ से प्रारंभ होता है खंडवा वर्णात्मक प्रश्न है, जहाँ से आपके बोर्ड के एग्जाम 50 नंबर का वर्णात्मक प्रश्न आएगा, 20 नंबर का बहुविकल्पी प्रश्न आपको पता है। यहाँ पे जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार रख लीजिएगा। देखिए पहला प्रश्न आपसे पूछा जाएगा, निम्नलिखित गद्यांश पर आधारित दिए गए प्रश्नों को उत्तर दीजिए। टोटल छः नंबर का आएगा, ठीक है। अब ये आपके सामने गद्यांश, इस गद्यांश को पढ़ लीजिएगा। इस गद्यांश से संबंधित आपसे तीन प्रश्न पूछा जाएगा। पहला कि उपयुक्त अवतरण में पाठ और लेखक का नाम पूछा जाएगा, फिर इसके साथ में रेखांकित अंश की व्याख्या पूछा जाएगा, फिर इसके साथ में लेखन ने वर्तमान काल को सुधारने के काल क्यों कहा गया है। तो इस प्रकार से आपसे प्रश्न पूछा जाएगा, छः नंबर का ये प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न को आप देखिए। देखिए अगला प्रश्न आपका क्या है, इस तरह करके आपको अथवा में भी देता है, ठीक है। देखिए इस तरह अथवा में आपको देगा और आपको दो प्रश्न जो देगा उन दोनों में से कोई एक ही प्रश्न करना रहता है। इस प्रश्न को यहाँ से लेकर यहाँ तक पढ़ लीजिए और इस प्रश्न को भी आप तैयार कर लीजिए। इससे भी संबंधित आपसे तीन प्रश्न पूछा जाएगा और ये भी प्रश्न आपका छः नंबर में है। दोनों में से किसी एक प्रश्न को आप कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए यहाँ भी पूछा पाठ का नाम, यानी किस पाठ से लिया गया है और इसके लेखक कौन है आपको बताना रहेगा। साथ में रेखांकित अंश की व्याख्या, जैसे यहाँ पे देखिए रेखांकित किया गया है इस तरह ना, इसकी व्याख्या अपने शब्दों में करना रहता है। अगला प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि लेखक के अनुसार प्रतिद्वंदिता का सकारात्मक पक्ष क्या है, इसके बारे में आपको बताना रहता है। तो सभी प्रश्नों को आप देख लीजिए और सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए आपका, निम्नलिखित पद्यांश पर आधारित तीन प्रश्नों के आपको उत्तर देना रहेगा। यहाँ पे देखिए आपका पद्यांश देगा, आपको यहाँ से लेके यहाँ तक पढ़ना है और पढ़ के आपको देखिए इससे संबंधित संदर्भ, यदि आपको संदर्भ लिखने का तरीका और बोर्ड के एग्जाम में रेखांकित अंश की व्याख्या कैसे करना है आपको डिटेल वीडियो बना चुके हैं। यदि आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दे रहे हैं, आप उसका फुल वीडियो बनाया गया है, कम से कम एक घंटा का होगा, जिसमें आपको सभी तरीका आपको बता दिया गया है। तो आप उस वीडियो को जाके इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स से देख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए प्रश्न आपका यहाँ पे है, उसको पढ़ के आपको यहाँ से संदर्भ पूछेगा, फिर रेखांकित अंश की व्याख्या पूछा गया है। फिर अगला प्रश्न आपसे कहता है कि बालकृष्ण गाय चराने क्यों नहीं जाना चाहते हैं, तो इस प्रकार से ये भी आपका छः नंबर का प्रश्न रहता है, ठीक है। तीन प्रश्न पूछे जाते हैं, प्रत्येक प्रश्न दो दो नंबर का रहता है। इसमें भी आपको अथवा मिलता है। देखिए अथवा में किस तरह, यहाँ से लेके यहाँ पर आपको क्या दिया रहेगा, पद्यांश देगा। इस पद्यांश को आपको क्या करना, देखिए यहाँ तक दिया है, आपको पढ़ना है। पढ़ने के बाद इससे संदर्भित आपको क्या करना है, पहले संदर्भ लिखना है, ठीक है। एक प्रश्न आपसे पूछा जाएगा संदर्भ। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, रेखांकित अंश की व्याख्या करना है।
साथ में उपर्युक्त अवतरण में पुष्प किसका प्रतीक है, पुष्प को किन चीज़ों की चाह नहीं और क्यों है, मतलब क्यों, तो इस तरह आपको इसको व्याख्या करना है। देखिए एक चीज़ यहाँ पे बता देते हैं कि आप हिंदी की जब भी तैयारी कीजिए तो कम से कम जो गद्यांश होता है, गद्यांश के तीन पार्ट तैयार कर लीजिए खूब अच्छे से, और पद्यांश के तीन पार्ट याद कर लीजिए। इन तीनों में से आपको बोर्ड के एग्जाम में एक गद्यांश और एक पद्यांश आपको देखने के लिए मिल जाता है। तो आप सिर्फ तीन तीन पार्ट को और पार्ट का नाम और लेखक का नाम और पद्यांश को खूब बढ़िया से पढ़ लीजिए। आपको पूरे किताब को पढ़ने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ तीन तीन पार्ट पढ़ लेंगे, आपको पूरा हिंदी का तैयारी हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए आपका अगला प्रश्न कैसे आने वाला है। निम्नलिखित संस्कृत गद्यांश का संदर्भ। अब देखिए यहाँ पे संस्कृत दिया है, अब इस संस्कृत को आपको देखना है, देखने के बाद इसका क्या करना है, संदर्भ लिखना है, संदर्भ के साथ में इसका हिंदी में अनुवाद करना है। यह टोटल कितने नंबर का रहेगा, पाँच नंबर का प्रश्न रहने वाला है। इसको देखिए, आप इसको लिख के इस प्रश्न को जरूर तैयार जरूर कर लीजिएगा। अथवा में देखिए दिया है यहाँ पे, यहाँ पे भी वही काम करना है कि इसको पढ़िए, पढ़ने के बाद इसका संदर्भ लिखिए, संदर्भ लिखने के साथ साथ में आपको इसका हिंदी में अनुवाद भी करना रहता है। तो यह भी प्रश्न आपका इस तरह आने वाला है। अगला देखिए कि आपका पद्यांश देगा, पद्यांश का क्या देगा कि पद्यांश में आपको संदर्भ लिखना है, साथ में हिंदी अनुवाद करना है। टोटल ये पाँच नंबर का आने वाला है। अब यहाँ पे आपका पद्यांश दिया है, इस पद्यांश को पढ़िए, पढ़ने के बाद इसका संदर्भ लिखिए, लिखने के साथ में इसका हिंदी में अनुवाद करना रहता है। देखिए इसके साथ में अथवा दिया है, अथवा में देखिए ये आपका क्या है, इसको पढ़ना है पद्यांश को, और इस पद्यांश का संदर्भ और संस्कृत में आपको व्याख्या, हिंदी में आपको इसका व्याख्या करना रहता है। सभी प्रश्नों को देख के आप सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। देखिए आपका अगला नंबर का प्रश्न है पाँचवा नंबर का, कि अपने पठित खंड काव्य के आधार पर दिए गए प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का उत्तर देना है। सिर्फ एक प्रश्न का उत्तर देंगे तो आपको तीन नंबर इस पर मिलने वाला है। देखिए आपको क्या करना है कि जिस जिले के आप छात्र हैं, आपकी स्कूल में खंड काव्य पढ़ाया जाता होगा, उस खंड काव्य को ही सिर्फ आपको हल करना रहता है। इस खंड काव्य से संबंधित बहुत सारे प्रश्न हैं, आप देख सकते हैं। क वाला है जैसे मुक्तिदूत से संबंधित है, ख है ज्योति ज्योति जवाहर के संबंधित है, फिर इसके बाद मेवाड़ मुकुट से। तो जिस जिला में जो खंड काव्य पढ़ाया जाता है उस खंड काव्य को आपको क्या करना पड़ेगा, तैयारी करना पड़ेगा। ठीक है, और सभी प्रश्नों का आंसर नहीं देना रहता है, इन सब में से सिर्फ एक ही प्रश्न का आंसर आपको बोर्ड के एग्जाम में देना है। देखिए आपका अगला नंबर का प्रश्न है छः का है, निम्नलिखित लेखकों में से किसी एक लेखक का जीवन परिचय आपको लिखना रहता है। टोटल कितने नंबर का रहेगा, पाँच नंबर का रहेगा। देखिए जीवन परिचय लिखते समय आपको कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। जीवन परिचय लिखते हुए लिख बहुत छात्र लिखते हैं लेकिन उनकी रचना नहीं लिखते हैं, जिससे आपको केवल तीन ही नंबर मिलता है। यहाँ पे तीन नंबर जीवन परिचय पे मिलता है और दो नंबर आपको जो मिलता है उनकी रचना पे मिलता है। तो आप जीवन परिचय लिखिए, जीवन परिचय लिखने के साथ में उनकी रचना लिखना मत भूलिएगा, यदि भूलेंगे तो आपको नंबर कम मिलेगा। ठीक है, जैसे आप देखिए रामधारी सिंह दिनकर, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, भगवत शरण उपाध्याय, इन तीनों में से किसी एक का ही जीवन परिचय आपको केवल बोर्ड के एग्जाम में लिखना है।
अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित कवियों में से किसी एक कवि का जीवन परिचय लिखना है, ठीक है, ये भी आपका पाँच नंबर का रहेगा। अब देखिए यहाँ पे चार कवि का नाम दिया है, इन चारों में से किसी एक का ही बोर्ड के एग्जाम में आपको हल करना है, ठीक है। तो इसमें से आप आंसर लिख दीजिएगा, ठीक है। जीवन परिचय आप जरूर याद कर लीजिएगा, ठीक है। अभी तक जीवन परिचय नहीं याद किए हैं तो आप जाके प्लेलिस्ट से जीवन परिचय लिखवाया गया, बताया गया, उसे जाके आप लिख के याद कर लीजिए। देखिए अगला प्रश्न आपसे पूछा जाएगा कि अपनी पाठ्य पुस्तक से कंठस्थ एक श्लोक लिखना रहेगा, टोटल दो नंबर का रहेगा, तो एक श्लोक आप जरूर याद कर लीजिए, उसको बोर्ड के एग्जाम में लिख दीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए आपसे कैसा पूछा जाएगा, ये चार नंबर का रहेगा। अपने निवास स्थान के आसपास मोहल्ले की नालियों की समुचित सफाई के लिए नगर जनपद स्वास्थ्य अधिकारी को एक पत्र लिखना रहता है, या इसके अलावा आपको अथवा में देगा, अथवा में दिया है कि अपने विद्यालय के प्रधानाचार्य को छात्रवृत्ति के लिए एक आवेदन पत्र, तो आप चाहे दोनों में से किसी एक का ही आंसर आपको देना रहेगा, ठीक है। तो आप पत्र छात्रवृत्ति के लिए या आप इस प्रश्न को तैयार कर लीजिए। इसके अलावा देखिए आपसे संस्कृत से संबंधित प्रश्न पूछा जाएगा। यहाँ पे दिया है कि निम्नलिखित प्रश्नों में से कि दो प्रश्नों को उत्तर दीजिए और आपको जो संस इसका उत्तर देना संस्कृत में देना, और टोटल ये दो नंबर का प्रश्न रहेगा। देखिए यहाँ पे चार प्रश्न, इन चारों प्रश्नों में से किसी दो का ही उत्तर आपको संस्कृत में देना रहेगा, ठीक है। इस चीज़ को आप जानते रहिए, चारों प्रश्न को उत्तर आपको देना नहीं है, सिर्फ दो ही प्रश्न का आंसर आपको बोर्ड के एग्जाम में देना है। ये आपका लास्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित विषयों में से किसी एक विषय पर निबंध लिखना है, ये टोटल सात नंबर का रहेगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए पांच टॉपिक आपको दिया, टोटल कितने टॉपिक दिए हैं, पाँच गो। पाँच गो में से किसी एक पर जिस पे आपको निबंध अच्छे से याद है आप उस पर निबंध लिख सकते हैं। जैसे पर्यावरण प्रदूषण की समस्या में समाधान, इस पर लिख सकते हैं। इंटरनेट पर, छात्र तथा अनुशासन, किसी एक त्यौहार का वर्णन करना है, नई शिक्षा नीति, इसमें से किसी एक का ही बोर्ड के एग्जाम में आप निबंध लिखना रहता है। तो ये था संपूर्ण पेपर आपको दिखाएं, इस पेपर को आप जरूर तैयार कर लीजिए, आपको बोर्ड के एग्जाम में से यही सभी प्रश्न आपको देखने के लिए मिलेगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक शेयर करें।